Hey beauties, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूं कि आप किस तरीके से लैक्मे इंस्टा लाइनर की हेल्प से एक काफ़ी अच्छा विंग लाइनर क्रिएट कर सकते हैं। विंग लाइनर ना बहुत ही ईजी चीज़ होती है। अगर आप मेकअप हल्का फुल्का भी कर रहे हैं और हल्का सा आप विंग आईलाइनर क्रिएट कर लें तो आपका जो मेकअप लुक है वो बहुत ज़्यादा एनहेंस हो जाता है। तो आज के वीडियो में मैं आपसे बहुत ही इजी तरीका शेयर करने वाली हूँ lakme insta liner की हेल्प से विंग आईलाइनर क्रिएट करने का। तो अगर आपको ये वीडियो जो है हेल्पफुल लगे तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो फिर चलिए बिना लेट के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो ब्यूटीज़, यहाँ पे विंग आईलाइनर क्रिएट करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जैसे कि आपको विंग आईलाइनर क्रिएट करने से पहले हमेशा अपने आइज़ का मेकअप पहले करना है। आप कभी भी ऐसा मत सोचिएगा कि आप विंग आईलाइनर क्रिएट कर लें देन उसके बाद आप अपने आइज़ पे कोई भी आई शेडो अप्लाई करें। आपको अगर आई शेडोज़ को अप्लाई करना है तो आप पहले करें, देन आप यहाँ पे विंग आईलाइनर क्रिएट करें या फिर कोई भी आईलाइनर यहाँ पे क्रिएट करें। तो यहाँ पे चलते हैं सेकेंड टिप्स की तरफ। अगर आपको कोई आई मेकअप नहीं करना है तो भी आप अपने विंग आईलाइनर को थोड़ा अच्छा लुक देने के लिए अपने आईज पे अच्छे से कंसीलर अप्लाई कर लें, उसको अच्छे से कॉम्पैक्ट की हेल्प से सेट कर लें, उसके बाद आप अपने आईज पे विंग आईलाइनर क्रिएट करें। इससे जो आपका आईलाइनर का लुक है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आ जाता है, आपका जो आईलाइनर है वो पॉपअप होके दिखता है। अब चलते हैं थर्ड टिप की तरफ। तो थर्ड टिप ये है कि हमेशा अपने आईलाइनर को अपने आईज में अच्छे से ड्राई होने दें, उसके बाद ही अपने आईज को पूरा ओपन करें। क्योंकि कभी कभार क्या होता है, हम आईलाइनर अप्लाई कर लेते हैं एंड उसको हम अच्छे से ड्राई नहीं होने देते एंड जैसे ही हम अपने आईज को ओपन करते हैं हमारा पूरा लाइनर जो है वो बिगड़ जाता है। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी आप आईलाइनर क्रिएट करें, चाहे वो वाटरप्रूफ हो या फिर नॉर्मल हो, उसको अच्छे से ड्राई होने दीजिए, उसके बाद ही अपने आईज को ओपन कीजिए। तो ये थी वो तीनों टिप्स एंड ट्रिक्स जिसका आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए आईलाइनर लगाने से पहले। तो चलते हैं अब आईलाइनर की तरफ। तो यहाँ पे मैं ये लैक्मे का इंस्टा लाइनर यूज़ करने वाली हूँ। ये आईलाइनर जो है वो मुझे लगता है मार्केट में सबसे बेस्ट एंड सबसे चीप आईलाइनर है। ये आईलाइनर आपको हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में मिल जाता है एंड ये लैक्मे का भी है जो कि काफ़ी अच्छा ब्रांड है। बट येस, ये लाइनर जो है वो वाटरप्रूफ नहीं है। यस, इसके बाद ये लाइनर जो है वो ड्राई होने में थोड़ा सा टाइम लेता है। अगर आप इस लाइनर को अप्लाई कर रहे हैं तो हमेशा अपने लाइनर को थोड़ा सा ज़्यादा टाइम दीजिए ड्राई होने के लिए, तभी आपका लाइनर जो है वो अच्छे से परफेक्टली यहाँ पे अप्लाई होता है। तो चलिए फिर अब देख लेते हैं कि कैसे आप इस लैक्मे इंस्टा लाइनर की हेल्प से बहुत ही अच्छा विंग लाइनर क्रिएट कर सकते हैं।
ओके ब्यूटीज़, तो यहाँ पे आप पास से लैक्मे इंस्टा लाइनर की बॉटल को देख सकते हैं। ये कुछ नेल पॉलिश जो आती है ना, उस टाइप की बॉटल होती है। बहुत ही ज़्यादा हैंडी है, बहुत ही ज़्यादा क्यूट है और ये काफ़ी इनफ आईलाइनर होता है इसमें। अब मैं आपको इसको ओपन करके दिखा देती हूँ कि इसमें जो वाउंड होता है वो किस तरीके का है। तो कुछ इस तरीके का यहाँ पे हमें इसमें वाउंड मिल जाता है। इससे आप काफ़ी अच्छे से थिक लाइनर या फिर आप एकदम पतला लाइनर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो लाइनर अप्लाई करने से पहले आप यहाँ पे जो भी वाउंड में एक्स्ट्रा लाइनर है उसको यहाँ पे अच्छे से रिमूव कर दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे आइज़ के कॉर्नर में इस तरीके से विंग के लिए लाइनर ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने आइज़ के मिडिल पार्ट से उस लाइन को इस तरीके से अटैच करना है। आपको यहाँ पे विंग क्रिएट करते हुए इसको अटैच करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने जो पीछे वाला लाइनर का पार्ट था उसको अच्छे से फिल कर लिया है। उसके बाद आपको स्टार्टिंग वाले पार्ट पे, यानी कि अपने आइज़ की स्टार्टिंग से इस तरीके से मिडिल वाले पार्ट को मैच करना है। आप देख सकते हैं बहुत ही इजी होता है जब आप इसको टू पार्ट्स में डिवाइड करके आईलाइनर को क्रिएट करते हैं। उसके बाद जहाँ पे भी आपको लगे कि आपका जो लाइनर है वो थोड़ा ऊपर नीचे है, आप उसको अच्छी तरीके से यहाँ पे अच्छे से सजा दीजिए। उसके बाद आप यहाँ पे लाइनर को थोड़ा थोड़ा बिल्ड कीजिए जैसा आपको यहाँ पे चाहिए उस तरीके का। बस उसके बाद जो आपका लाइनर है यहाँ अप्लाई हो जाता है। बहुत ही इजी होता है ये लाइनर को अप्लाई करना और जैसा कि मैंने ऑलरेडी आपको बताया ये लाइनर ड्राई होने में थोड़ा सा टाइम लेता है। तो बस इस तरीके से आप इस लाइनर को बहुत ईजिली यहाँ पे लगा सकते हैं।
सो beauties, ये था आज का वीडियो। I hope आपको ये सारे टिप्स एंड ट्रिक्स ज़रूर हेल्पफुल लगे होंगे एंड आपको लाइनर क्रिएट करना भी बहुत ही ईजिली समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए। तो फिर मिलते हैं मेरे और भी अमेजिंग वीडियोज़ के साथ। Till then bye bye.